सिल्मान शो में आज बात दुलकर सिल्मान की अगली फिल्म लकी भास करकी, बताएंगे थल्पती विजय की फिल्म गोड कब रिलीस होगी, साथ ही जानी रितिक लॉस्टन और जूडियन एंटियार वॉर्ड 2 की किस हिस्सी की शूटिंग साथ करेंगे, मगर आगे बढ़ने स की फिल्म कैटन अमेरिका, ब्रेव न्यू वर्ल्ड का फिर्स दुका गया है, इससे सिनेमा कॉन 2024 में रिलीस किया गया, मावल सिनेमेटिक उनिवर्स की फिल्म में इस बार करी सारे कैमे ओस होंगे, जूलियस ओना की डिरेशन बनने वाली ये सुपर हिलो फिल्म, 14 फरवार की शूटिंग शुरू कर दी है, बॉलिवुड घंगामा की रिपोर्ट के मताबिक, फिल्म के एरिल आक्शन सीन्स और जूनियर एंटियार और रितिक के डांसिंग सीक्वेंस की शूटिंग की जाएगी, ये पूरे 10 दिनों का शिडिल होगा, अक्षे कुमार और टाइगर कर मैदान ने कुल 7 करोन रुपए का बिजनस कर लिया है, इस साल एट पर शारुख या सल्मान की कोई फिल्म नहीं रिलीज हुई, इस साल अक्षे और अजय की बड़े मिया चोटी मिया और मैदान रिलीज हुई है, मगर कमाई के मामले में दोनों ही फिल्में शारुख सल् इसे ऐसे समझी, साल 2013 में शारुख खान की चर्णिय एक्स्प्रेस इद पर रिलीज हुई थी, इसने पहले दिन 33.7 करोन रुपए कमाई थे, फिर 2016 में ये सल्मान की सुल्तान इद पर आई, इसने 36.5 करोन रुपए की ओपनिंग लिए, अब बड़े मिया चोटी मिया ने 15 करोन और मैदान ने सिर्फ 7 करोन रुपए कमाई है, इन दोनों को जोड भी दिया जाए, तो भी सिर्फ 22 करोन ही कलेक्ट होते हैं, जो शारुक सल्मान की फिल्मों के कलेक्शन से बहुत कम है, अलोजन की फिल्म पुषपाटू का बस बनना शुरू हो चुका है, निउस 18 की रिपोर्ट के मताबिक, मेकर्स ने फिल्म में छे मिनट के एक सीन के लिए करीब साथ करोड रुपए लगा डाले, इस शूट को पूरा करने में करीब 30 दिन लगे थे, रिपोर्ट के मताबिक ये एक फाइट सीक्विंस होगा, पुषपाटू के म्यूजिक और डिजिटल राइट स्कोर नेट्फिक्स ने 100 करों में खरीदा है, अजे दिविन की फिल्म सिंगम अगेन और अलु अर्जुन की फिल्म पुषपाटू का क्लाश होने वाला था, दो मुही इस साल अगस में रिलीज होने जारी थी, मगर अब रिपोर्ट्स हैं कि सिंगम अगेन की मेकर अपनी फिल्म को आगे खिसकाने वाले है, बॉलिबो नंगामा में शपी रिपोर्ट के मताबिक सिंगम अगेन का शूट पूरा नहीं हुआ है, ऐसे में 15 अगस पर रिलीज करने के चक्कर में रोहिचेटी और अजे कोई जिल्दबाज ही नहीं करना चाहते, थल्पती पूइमोई.com की रिपोर्ट के मताबिक इस फिल्म को DVV दान्या प्रेड्यूस करने वाले थे, मगर विजय की 200 से 2500 करोन रुपे की फीस सुन कर दान्या ने ये फिल्म छोड़ दी है, हलाके इस पर अभी तक कोई ओफिशिल गन्फरमेशन नहीं आया है, दुल्कर सल्मान की फिल्म लकी भासकर का चीजर आ गया है, मूवी में वो एक साधारन से बैंकर बने है, वेंकी एट लूदी की डारेक्शन में बनी, इस फिल्म को इस साल जुलाई में रिलीस किया जाएगा इत की मौगे पर शारुक सल्मान और आमिर तीनों ने ही पब्लिक अपेरिंस थी, शारुक अपने घरमनत की बाहर, अबराम के साथ फैन्स को वेव करने आये, वहीं सल्मान ने गैलक्सी अपार्टमेंट में पिता सिलीम खान के साथ फैन्स को वेव किया, आमिर खान ने परता चल रही है, मगर कुछ भी हाथ नहीं लग रहा है, उधर इंवेस्टिगेटिव ऑफिसर के साथ भी बहुत अजीव हरीत चीज़े हो लिए, कौन कर रहा है मुर्डर्स, क्या है उसका इरादा, और इसका लास्ट ट्विस्ट, आपके रोंग्टे खड़े करने वाला ह इसे जब मौका मिले, देख टालिये, फिलाल दीजी जातत मुलाकात होगी अगले सबता अगले एपिसोड में, तब तक जोड़ेनी हमसे देख ले लगन टॉप सिनमा, शुक्रिया